श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आज एक ऐसे तिलक के बारे में आप सभी को इस वीडियो में ज्ञात होगा जो अपने आप में आपके तत्काल रोग दोष, मन में अशांति रहती है, व्यक्तित्व में तेज नहीं है, मन जो है परेशान रहता है, कहीं ना कहीं बोलने की क्षमता विकसित नहीं है और रोग दोष खाए जा रहे हैं, तो तत्काल आप चलते फिरते भी इस उपाय को कर लेते हैं तो निश्चित ही जीवन में अलग ही तरह का प्रभाव आएगा और एक जीवन प्रभावी होगा, एक अलग ही व्यक्तित्व तो आपका होगा। गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी ने हम सभी को जीवन जीने की कला और शिव भक्ति मार्ग से जोड़ा है, तो इन सरल उपायों को जीवन में उतार लिया जाए तो जीवन सुदृढ़ होना ही है। कभी भी किसी भी दिन इस कार्य को किया जा सकता है, निश्चित ही आपको लाभ होगा। देर न करते हुए शुरू करते हैं। सबसे पहला कार्य पारिजात के पुष्प का है। पारिजात का पुष्प जो है हर श्रृंगार के पुष्प के नाम से भी जाना जाता है और अपने आप में अद्भुत होता है। जिस घर में पारिजात का पुष्प होता है, कहा जाता है उस घर में धन की समस्या कभी नहीं होती। रात को जो है यह पुष्प पूर्ण रूप से बंद हो जाता है, सुबह के समय खुलता है, ऐसा कहा जाता है। अलग अलग तरह से मिलने वाला यह पारिजात का पुष्प अपने आप में अद्भुत है। धन लक्ष्मी के लिए अगर माँ लक्ष्मी को इसे समर्पित कर दिया जाता है तो अपने आप में सब सुखों को देने वाला होता है और सभी देवी देवता इसे बहुत पाकर प्रसन्न होते हैं। तो हर सिंगार का जो फूल होता है, गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी की जो कथा हुई थी पंच पुष्प से महापुराण कथा, उसमें गुरुजी ने बताया कि पन जो पारिजात का फूल होता है उसे चुनकर आप सभी को घर पर ले आना है और इसे लेकर कहीं ऐसा नहीं कि धूप इत्यादि में सुखाए, सामान्य सरल तरीके से घर पर छाया में इसे सुखा लें। अब इस पारिजात के जो पीछे की डंडी होती है वह नारंगी रंग की और केसर के समान प्रतीत होती है। तो आप सभी को इसे घिस कर या किसी भी चीज़ में पीस कर आपको सुंदर इसका चंदन बना लेना है। यह केसर चंदन, पारिजात चंदन अपने आप में अद्भुत है। इसे लेकर आप सभी को शिवलिंग के पास चले जाना है और महादेव के शिवलिंग का पारिजात के फूल से, केसर चंदन से सुंदर अपनी मनोकामना बोलते हुए श्रृंगार करना है। अब आप सभी को जो यह श्रृंगार इत्यादि होने के पश्चात आप सभी को महादेव से प्रार्थना करनी है, जो थोड़ा सा चंदन शिवलिंग पर समर्पित हुआ है उसे आप सभी को कटोरी में लेकर आना है। और बच्चे चिड़चिड़े हैं, गुस्सैल हैं, स्वभाव में बहुत अधिक परेशान आपको करते हैं, या आपके पति भी बहुत चिड़चिड़े हैं, या आपका भी व्यक्तित्व और स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, तो पारिजात के फूल का केसर चंदन थोड़ा थोड़ा मात्रा में लगाना शुरू कर देते हैं तो शिव तत्व आपके अंदर विराजमान हो जाता है और दुख दरिद्रता का नाश होना आरंभ हो जाता है। तो सरल सा कार्य आप किसी भी दिन करना आरंभ करें, स्वयं ही आप फर्क देखना शुरू करेंगे। बात आती है दूसरे कार्य की। महादेव पर हम सभी कोई भी चीज़ समर्पित करते हैं तो वह अपने आप में बिल्कुल एक विशेष हो जाता है और अपने आप में अद्भुत हो जाता है। तो आप सभी को घर से शिवलिंग पर जल समर्पित करने के लिए लोटे में भरकर लेकर जाना है। सामान्य तौर पर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम महामंत्र का जाप करते हुए पूर्व या उत्तर दिशा की ओर आपको मुख कर कर बैठ जाना है। उसके पश्चात जो है आपको शिवलिंग पर यह जल समर्पित कर देना है। उसके बाद जो है अपने तीनों उंगलियां लेकर अपने मस्तक पर हमेशा जब भी महादेव के मंदिर में जाएं, गुरुजी कहते हैं त्रिपुंड बनाना शुरू कर दीजिए। त्रिपुंड नहीं बना सकते तो सामान्य तौर पर शिव पर चढ़े हुए जल से जो व्यक्ति अपने हाथों से, उंगलियों से मस्तक पर तिलक लगाना शुरू कर देता है, अपने घर के बच्चों को मस्तक पर महादेव पर चढ़े हुए जल से त्रिपुंड स्वरूप में बनाकर दे देता है मस्तक पर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम महादेव का स्मरण करते हुए उसके रोग दोष तुरंत कट जाते हैं। शिव पर चढ़ी हुई कोई भी वस्तु अपने आप में दिव्य है, पवित्र है। इस पवित्र महीने में यह कार्य करना शुरू कर दीजिए। महादेव पर शिवलिंग पर चढ़ा हुआ जल जो बहता हुआ आपको प्राप्त हो जाए या कहीं भी किसी भी स्वरूप में प्राप्त हो जाए, तुरंत उठाकर मस्तक पर इसे धारण भी आपको जरूर से करना है, ताकि आपके रोग दोष किसी भी न किसी तरह से कोई भय रहता है तो तुरंत खत्म हो जाए। तो यह दूसरा चंदन, दूसरा तिलक जो है आपको रोज की दिनचर्या में अपने शामिल कर लेना है। बात आती है तीसरे कार्य की। तीसरा कार्य है कनेर का फूल। इस वर्ष 2023 में 16 अगस्त के दिन इस साल की अधिक मास की अमावस्या हो रही है। गुरुजी कहते हैं जो भी अतिथि घर पर आता है वह कुछ ना कुछ हम सभी को देकर जाता है। तो आप सभी को इस दिन जो है सभी देवी देवता आपको कुछ ना कुछ विशेष देकर जाएंगे, क्योंकि इस पवित्र महीने में अपने आप में दुर्लभ सहयोग हो रहे हैं। ऐसा कभी नहीं हुआ। 19 वर्षों बाद सावन अधिक मास हो रहा है। तो आप सभी को कम से कम एक कनेर का फूल शिवलिंग के ऊपर जरूर से समर्पित करना है। चाहे तो बहुत अधिक मात्रा में समर्पित करें, चाहे तो कम मात्रा में समर्पित करें, परंतु समर्पित जरूर से करना है। कनेर का फूल अपने आप में पवित्र और दिव्य माना गया है। सरल सा कार्य करने का प्रयास करें। साथ ही आप सभी को आवश्यक रूप से कनेर के फूल की माला, आपके कोई कोर्ट के कचहरी का मामला चल रहा हो, कार्य में सफलता, रोग दोष, कर्ज में बहुत अधिक वृद्धि हो रही हो, पति पत्नी में प्रेम नहीं हो रहा हो, तो कनेर के फूल की सुंदर माला बनाकर थोड़ा बड़े स्वरूप में आपको माला बनानी है, इस बात का ध्यान रखें। जया, विषहरा, श्यामरीवारी, दो तली और देव माता रानी और महादेव की चार पुत्रियां हैं। आप सभी जो है पांच पुत्रियां हैं और माता अशोक सुंदरी एक छह पुत्री है। तो आप सभी को इन सभी का स्मरण करते हुए, ध्यान करते हुए गुरु जी कहते हैं जो ऊपर मटका लगा रहता है जिसमें से पानी नीचे बूंद बूंद करके टपकता है, वह स्थान जो है इन देवियों का है, अर्थात महादेव की पुत्रियों का है। तो इनका स्मरण करते हुए आप सभी को उस मटके से लेकर शिवलिंग पर जो है इस कनेर के फूल की माला को अपनी मनोकामना कहते हुए, रोग पीड़ा कहते हुए समर्पित कर देना है। निश्चित ही आने वाली परेशानियां, भाग्य खुलेंगे, दुख दरिद्रता, आने वाली जो दुख तकलीफ है उसका नाश तत्काल हो जाएगा। सरल से कार्य करने का प्रयास करें, निश्चित ही भाग्य खुलेगा, रोग दोष कष्ट भी मिट जाएंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।